Hello friends, welcome to India's kitchen. अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। आज हम बनाएँगे मटर और गाजर की सब्ज़ी, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है खाने में और विंटर के सीज़न में गाजर की सब्ज़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आती है। तो चलिए अब हम गाजर और मटर की सब्ज़ी बनाते हैं।
गाजर की सब्ज़ी। विंटर की सीज़न में गाजर की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में और विंटर में बहुत ही फ्रेश गाजर मिलते हैं और बहुत ही ज़्यादा मीठे होते हैं। तो चलिए अब हम गाजर की सब्ज़ी बनाते हैं। गाजर की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है फ्रेश मटर, फाइव सिक्स टेबल स्पून जितना ऑयल, दो टमाटर की क्यूरी, एक चॉप की onion, one and half tablespoon garam masala, one and half tablespoon हल्दी, चॉप के green chilli, one and half tablespoon नमक, one and half tablespoon जीरा पाउडर, थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया, वन टेबल स्पून जितना रेड चिली पाउडर और थोड़े से गार्लिक। तो चलिए अब हम गाजर की सब्ज़ी बनाते हैं। गाजर की सब्ज़ी बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक पैन लिया है। अब हम उसके अंदर ऑयल को डालेंगे। और इसे गर्म होने देंगे। ऑयल हमारा बहुत ही अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम उसके अंदर थोड़ा सा जीरा डालेंगे, चुटकी भर हींग डालेंगे। जीरा हमारा बहुत ही अच्छी तरह से भून चुका है। अब हम इसके अंदर चॉप किए ऑनियन डालेंगे। अब हम इसे दो मिनट के लिए भूनने देंगे। ऑनियन हमारी बहुत ही अच्छी तरह से भून चुकी है। अब हम उसके अंदर टमाटर की क्यूरी डालेंगे। और इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम उसके अंदर चॉप किए हुए गार्लिक को डालेंगे। रेड चिली पाउडर डालेंगे, गरम मसाला डालेंगे, हल्दी डालेंगे, चॉप की हुई ग्रीन चिली डालेंगे, नमक डालेंगे, जीरा पाउडर डालेंगे और इसे बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
अब हम इन सारे मसालों को बहुत ही अच्छी तरह से भुनने देंगे और पाँच मिनट के लिए ढक्कन से बंद करेंगे और गैस की आंच को धीमा ही रखेंगे। आप देख सकते हो पाँच मिनट हमारी हो चुके हैं। अब हम ढक्कन को खोलेंगे। ऑनियन और टमाटर की ग्रेवी हमारी बहुत ही अच्छी तरह से भुन चुकी है मसाले में। आप देख रहे हो ऑयल हमारा बहुत ही अच्छी तरह से सेपरेट हो चुका है। अब हम उसके अंदर चॉप किए हुए गाजर को डालेंगे। मटर को डालेंगे। और इसे मसाले के अंदर बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मटर और गाजर को मसाले के अंदर दो मिनट के लिए इसे भुनने देंगे और ढक्कन से बंद करेंगे। और गैस की आंच को हमें धीमा ही रखना है। आप देख रहे हो दो मिनट हमारी हो चुके हैं, अब हम ढक्कन को खोलेंगे। मटर और गाजर मसाले के अंदर बहुत ही अच्छी तरह से भुन चुके हैं। अब हम उसके अंदर हम डेढ़ गिलास जितना पानी डालेंगे और धीमी आंच पे इसे पकने देंगे। पानी को मसाले के अंदर बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम आंच पे ही रखना है। और 15 मिनट के लिए ढक्कन से बंद कर देंगे। पंद्रह मिनट हमारी हो चुकी है, अब हम ढक्कन को खोलेंगे। आप देख रहे हो सब्जी हमारी बहुत ही अच्छी तरह से बन चुकी है। अब हम गैस की आंच को बंद करेंगे और सर्व करने के लिए एक सर्विंग बाउल के अंदर निकाल लेंगे। अब हम इसके ऊपर गार्निश करने के लिए थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। गाजर और मटर की सब्ज़ी हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है और एकदम डिलीशियस बनी है। बिल्कुल आसान तरीके से झटपट बनने वाली रेसिपी है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और हम मिलेंगे एक जल्द नई रेसिपी के साथ।